श्री डोंगरे जी महाराज लिखते हैं कि मनुष्य जीवन में धन मुख्य नहीं है, धर्म मुख्य है। धन धर्म की मर्यादा से रहकर मिलना चाहिए। धन की अपेक्षा धर्म श्रेष्ठ है। मनुष्य जीवन में धन की आवश्यकता है, परंतु धन भौतिक सुख देता है, जबकि धर्म मन की शांति देता है। धन तो अनेक बार दुख भी देता है। मनुष्य को धन प्राप्त करने में, उसको बढ़ाने में, उसको रक्षण करने में तथा उसका उपभोग करने में पग पग पर परिश्रम, त्रास और चिंता होती है। धन का लाभ होकर मनुष्य बहुत दुखी होता है। धन हो तो दुख है, जाए तो दुख है। जब भी धर्म तो इस जीवन को सुधारता है और परलोक भी सुधारता है। धर्म लोक में शांति देता है और अंत में परमात्मा के चरणों में ले जाता है। धर्म ही मनुष्य का सच्चा धन है, उत्तम धन है। धर्म ही उस सच का सच्चा मित्र है, सच्चा बंधु है। मरने के पीछे धन साथ जाता नहीं है, धर्म साथ जाता है। कोई भी साथ न दे, सब साथ छोड़ दे, तब भी धर्म साथ देता है। वह मृत्यु के पश्चात भी साथ रहता है। अपने बालकों को धन का उत्तराधिकारी न बना सको तो कोई बात नहीं, समस्त संस्कारों का उत्तराधिकारी बनाना। संपत्ति से कदाचित थोड़ा सुख मिल सके, परंतु संस्कारों से बहुत शांति मिलती है। अच्छे संस्कारों से जो सुख मिलता है वह संपत्ति से नहीं मिलता, पैसे से सुख मिलता है। ऐसा मनुष्य जब से समझने लगा है तब से पाप बढ़ गया है और जीवन में शांति चली गई है। पैसे की मुख्य मानने की सदाचार गया, संस्कार गया, सच्चा सुख गया। पैसा जो सुख देता है उससे अधिक सुख संयम से और सदाचार से मिलता है। पैसे से थोड़ा सुख मिलता है, ये बात सच्ची है, परंतु पैसे में शांति मिलती है नहीं। ये भी इतना सत्य है। मनुष्य धर्म की मर्यादा में तोड़ता है तो उससे दुखी होता है। परमात्मा हमको अधिक सुख देता है तो हमें धर्म की मर्यादा अधिक से अधिक पालन करना चाहिए। अपने धर्म में चार पुरुषार्थ माने गए हैं, अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष। पहला धर्म है और अंतिम मोक्ष है। बीच में अर्थ और काम का रखा है, इसलिए कि अर्थ और काम ये दोनों धर्म की मर्यादा में रहकर प्राप्त करने और भोगने चाहिए। धर्मानुकूल धर्मानुकूल जो भी प्राप्त करो वह धर्मानुकूल काम का सेवन करो। मनुष्य जीवन में अर्थ, काम गुण है, धर्म और मोक्ष प्रधान है। कदाचित पैसे का नाश होता हो तो कोई होए जाने दो, परंतु धर्म को मत छोड़ो। मानव सृष्टि का संचालन करने के लिए परमात्मा ने जो नियम बनाए हैं उनका नाम धर्म है। तुमको ठीक चले अथवा न लगे, धर्म का पालन करोगे तो ही कल्याण होगा। तुम्हें कोई कार्य करना हो तो पहले धर्म से पूछता कि ये काम करने के से मुझे पाप तो नहीं लगेगा। धन के लिए धर्म का त्याग करे और वह तो ईश्वर को सुहाता नहीं, परंतु धर्म के लिए धन का त्याग करे यह प्रभु को अच्छा लगता है। अनेक ऋषियों ने धन को साधन माना। धन साध्य नहीं है, साधन है।
महापुरुष धर्म के लिए धन उपयोग करते हैं, उसमें क्या आश्चर्य है। अरे धर्म रक्षण के लिए तो ये प्राणों का भी त्याग कर देते हैं। रामायण में ऐसे अनेक चरित्र है जो धर्म के लिए प्राणों का बलिदान कर देते हैं। धर्म के लिए प्राण देने वाला मरता नहीं, अमर हो जाता है। रामायण में जटायु को कथा आती है और जटायु ने धर्म के लिए प्राणों का बलिदान कर दिया। आज हजारों वर्षों के बाद भी आप ये रामायण पढ़ते हैं, सुनते हैं तो उस समय का आपका मन पवित्र होता है। रामचरित्र दिव्य है, अति दिव्य है। स्त्री पुरुष श्री सीताराम जी ने एक एक गुणों का मनन करे, एक एक सद्गुण जीवन में उतारे तो जीवन दिव्य बन जाएगा। इसलिए धन से धर्म बड़ा है। मनुष्य जीवन में धन मुख्य नहीं है, ये मान के चलो आप, धर्म मुख्य है, धर्म होना चाहिए, धर्म ही बड़ा है।